Welcome to our channel Crypto Minders. Luna 2.0 launch होने वाला है कई इंटरनेशनल टॉप एक्सचेंजेस पर 27 मई को, यानी कि कल। बट इसके अपोजिट कई एक्सचेंजेस इसको लिस्ट करने से मना भी कर रही है और इसकी लिस्टिंग को लेकर अपोज कर रही है, जिसके पीछे का रीज़न बहुत सिंपल है। जिस तरह से Luna क्रैश हुआ या Luna स्कैम भी कह सकते हैं, तो अगेन कैसे ट्रस्ट किया जा सकता है ऐसे प्रोजेक्ट पर। बट ह्यूबी और binance एक्सचेंज इसे सपोर्ट कर रहे हैं और इन्हीं पर यह 27 मई को लिस्ट होगा। इसके साथ ही जिन इन्वेस्टर्स ने Luna कॉइन को क्रैश से पहले होल्ड करके रखा हुआ था और जिन्होंने क्रैश के बाद Luna कॉइन को बाय किया है, उन्हें LUNA 2.0 के कितने कॉइन मिलेंगे, इंडियन एक्सचेंजेस पर कब लिस्ट होगा Luna कॉइन और कैसे आप Luna 2 कॉइन को क्लेम कर सकते हो, ऐसे कई सारे क्वेश्चन के आंसर आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले जानते हैं pre Luna crash holders and post Luna crash holders की डेफिनेशन क्या है। प्री Luna क्रैश का मतलब है जिन्होंने Luna कॉइन को 7 मई से पहले होल्ड करके रखा हुआ था वो आएंगे प्री Luna क्रैश होल्डर्स में। एंड पोस्ट Luna क्रैश का मतलब है जिन्होंने 7 मई के बाद Luna कॉइन को बाय करके होल्ड किया हुआ है वो दोस्तों आएंगे पोस्ट Luna क्रैश होल्डर्स में। आप स्क्रीन पर टाइमिंग देख सकते हो कब ये डाटा कलेक्ट किया जाएगा। प्री Luna क्रैश के लिए इसकी डेट 7 मई थी एंड पोस्ट Luna क्रैश के लिए ये होगा 27 मई। इस टाइम तक आपको Luna को होल्ड करके रखना है, तभी आप Luna 2 के लिए एलिजिबल हो पाओगे। नेक्स्ट एंड सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, before Luna crash holder and after Luna crash holder को कितने Luna 2 कॉइन मिलेंगे। टोटल Luna 2 कॉइन में से 35% शेयर प्री Luna क्रैश होल्डर्स को मिलेगा। Pre Luna crash total circulating supply थी Luna की 1 बिलियन, उसका 35% हुआ 350 मिलियन। 350 मिलियन कॉइन डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे प्री Luna क्रैश होल्डर्स को। उस 350 में से इंडिविजुअल को कितने कॉइन मिलेंगे इसके लिए यहाँ कोई स्पेसिफिक चीज़ मेंशन नहीं की गई है। अब बात करते हैं पोस्ट Luna क्रैश होल्डर्स की। उनके लिए 10% का शेयर डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा 1 बिलियन की सप्लाई में से, जो बनता है 100 million Luna coin. Luna developers ने यहाँ ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया है कि इंडिविजुअल को Luna 2 कॉइन कितने मिलेंगे, बट उन्होंने टोटल परसेंटेज मेंशन किया है जो pre and post Luna crash holder दोनों को दिया जाएगा। बट ये बात श्योर है कि आपको Luna 1 के कंपेयर में Luna 2 कम ही मिलेंगे। ये बात तो हुई कि इसको कितना शेयर मिलने वाला है। अब बात करते हैं ये मिलेगा कैसे। Luna 2 को एयर ड्रॉप किया जाएगा। अगर आपको नहीं पता एयर ड्रॉप क्या होता है तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके हमारा वीडियो देख सकते हैं। इसमें हमने बेस्ट 3 वेबसाइट भी बताई है जहां पर आप फ्री में एयर ड्रॉप पार्टिसिपेट कर सकते हो। अगर आपके पास Luna कॉइन है और अगर आप एलिजिबल हो तो वो आपके वॉलेट में ऑटोमेटिकली आ जाएगा। 27 मई को Luna कॉइन के लिए डाटा लिया जाएगा, तब सभी को उसके शेयर के Luna 2 कॉइन मिल जाएंगे। binance पर यह तभी लिस्ट हो जाएगा, जिनके पास binance वॉलेट है Luna कॉइन उनको उसी टाइम रिसीव हो जाएंगे। अब बात करते हैं इंडियन एक्सचेंज में अगर आपके पास Luna कॉइन है तो आपको कब मिलेगा।
आपको ये बात पता होनी चाहिए, कोई भी कॉइन का एयर ड्रॉप आपको तब मिलेगा जब वो आपकी एक्सचेंजेस पर लिस्ट होगा। बट यहाँ पर डोमेस्टिक एक्सचेंजेस के लिए कुछ मेंशन नहीं किया गया है कि कब लिस्ट होगा और ना ऐसी कोई न्यूज़ है मार्केट में। अभी Luna कॉइन इंटरनेशनल एक्सचेंजेस पर लिस्ट हो रहा है। जब डोमेस्टिक एक्सचेंजेस पर Luna कॉइन लिस्ट होगा, आपको अपने लूना टू कॉइन ऑटोमेटिकली उसी टाइम मिल जाएंगे। तब तक आपको वेट करना पड़ेगा। अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन पर, लूना टू की लिस्टिंग के बाद ओल्ड Luna कॉइन का क्या होगा? Luna कॉइन की वैल्यू ऑलमोस्ट जीरो हो जाएगी क्योंकि Luna कॉइन का कोई पर्पज़ नहीं रह जाएगा। इसके अलावा जो लूना टू है वो ओल्ड Luna की तरह स्टेबल कॉइन यूएसटी से लिंक भी नहीं होगा, नॉर्मल कॉइन की तरह इसको मार्केट में लिस्ट किया जाएगा। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, जय हिंद।